Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. EMRS से नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, आप सभी जानते हैं hostel warden की जो पोस्ट है इसके लिए भी वैकेंसी आई हुई है और इसके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अब hostel warden का जो syllabus रहेगा इस पर मैंने ऑलरेडी video अपलोड किया था, जिसमें आपके सारे टॉपिक्स बताए थे, किस किस सब्जेक्ट से क्या क्या टॉपिक्स आपको कवर करने हैं। इसमें आप लोगों का comment आ रहा था कि administrative aptitude क्या है मैम, ये समझ में नहीं आ रहा है, आप इसको हमें एक्सप्लेन कीजिए, हमें इसमें क्या करना होगा। तो आज के इस video में मैं आपको hostel warden का जो syllabus है उसमें जो टॉपिक है administrative aptitude, इसी के बारे में बताऊंगी, इसमें आपको क्या पढ़ना होगा और ये एक्चुअल में है क्या। सो, अगर आपने इसके लिए आप अप्लाई किया हुआ है और आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो video को एंड तक देखिएगा और video अगर आपको अच्छा लगता है, पसंद आता है, लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अभी आप यहाँ देख रहे हैं syllabus फॉर hostel warden. अब इसमें जो टॉपिक थे जिसमें कि फर्स्ट है जनरल अवेयरनेस एंड जिसको आप सभी अच्छे से जानते ही हैं, इसमें आपसे क्या क्वेश्चन किए जाएंगे, किस लेवल के रहेंगे, reasoning and numerical ability, knowledge of ICT. ICT क्या है इसको भी काफी क्वेश्चन थे, लेकिन मैंने अपने प्रीवियस video में आपको बताया था, इसमें आपसे बेसिक कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन किए जाएंगे। इसके बाद था knowledge of POCSO and other जो चिल्ड्रन सेफ्टी एक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, जिनके टॉपिक्स आपको दिए गए हैं। इसके बाद टॉप जो सब्जेक्ट था वो है administrative aptitude. अब ये administrative aptitude क्या है इसी को लेकर के आप सभी के कमेंट्स आ रहे थे। देखिए administrative aptitude क्या होता है, इसको आप हिंदी में प्रशासनिक योग्यता कह कहते हैं। administrative aptitude को हिंदी में प्रशासनिक योग्यता कहते हैं। अब इसमें क्वेश्चन क्या किए जाएंगे तो देखिए handling of large number of student. अब पोस्ट क्या है, hostel warden की पोस्ट है, तो आपको जो हॉस्टल की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो एक hostel warden के ऊपर रहती है। उसमें बच्चे रह रहे हैं, बच्चों की सेफ्टी से रिलेटेड या उनके खान पान या जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक hostel warden की होती है। तो ऐसे में आपसे एक सब्जेक्ट इसमें रखा गया है एप्टीट्यूड, administrative aptitude, जो कि आपके इसी टॉपिक से रिलेटेड है कि जो लार्ज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को आप कैसे हैंडल कर करेंगे। बड़ी संख्या में जो छात्र हैं, क्योंकि हॉस्टल में काफ़ी संख्या में छात्र हो सकते हैं, कितने स्टूडेंट वहां पर आते हैं रहने के लिए, उस हिसाब से आप इन छात्रों को कैसे संभालेंगे। और जो हॉस्टल है उसकी जो भी स्टूडेंट हैं रहेंगे वहाँ पर छात्र, उनकी जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं उनकी सूची और उनका मैनेजमेंट कैसे करना होगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। बच्चों की सिक्योरिटी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे कि किस तरह से बच्चे सुरक्षित आप रख सकेंगे, क्योंकि एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है hostel warden की। उसमें बच्चे जो बाहर से आकर के हॉस्टल में रह रहे हैं वो एक hostel warden की पूरी उसमें रहते हैं जिससे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि जैसे जो भी ज़रूरत की चीज़ होगी वो उन्हीं से पूछेंगे, बाहर जाना है नहीं जाना है, सब पूरा अरेंजमेंट जो भी रहता है पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो रहती है एक hostel warden की। तो ऐसे में आपको बच्चों की सिक्योरिटी से रिलेटेड क्वेश्चन की किस तरह से आप उनको या इसी से रिलेटेड क्वेश्चन किए जाएंगे। इसके अलावा बॉयज़ भी होंगे, गर्ल्स भी होंगी, इनका अलग-अलग जो भी रहने का रहेगा वो आप किस तरह से मैनेज करेंगे। छात्रावास परिसर की सफाई का भी ध्यान रखना होगा क्योंकि साफ सफाई वहाँ पर रहे। बच्चों का रिकॉर्ड प्रबंधन, कौन सा बच्चा है या छात्र है वो कितने बजे बाहर, ये पूरी जो डिटेल होती है वो एक hostel warden के पास होती है। एंट्री होती है किस किस स्टूडेंट से कौन मिलने आया, कितने बजे कौन स्टूडेंट बाहर गए हैं, कितने बजे वापस आए, ये पूरा वहाँ पर मेंटेन करना होता है, मैनेज करना होता है। तो जो administrative aptitude है ना, जिसको लेकर के आप सभी क्वेश्चन कर रहे थे, तो ये है क्या? तो ये एक हिंदी में प्रशासनिक योग्यता है। इसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे कि बच्चों की देखरेख, बच्चों की ज़रूरत की चीज़ें या उनका अरेंजमेंट आप कैसे करेंगे, मैं जो बॉयज़ हैं गर्ल्स हैं उनको आप किस तरह से मैनेज करेंगे, अलग-अलग रह, रहने के जो रूम वगैरह हैं और सभी की रिक्वायरमेंट क्या है, ये टॉपिक रहेगा जिससे आपसे बेसिकली कुछ क्वेश्चन बेसिक से किए जाएंगे। अब इसमें अगर हम देखें कि कोई टॉपिक हो सकता है, कोई सब्जेक्ट हो सकता है जिसे हम पढ़ें, तो वैसे तो administrative aptitude की बुक अवेलेबल है, आप चाहें तो बुक से रीड कर सकते हैं। और वैसे आप एक हिसाब से अगर देखें तो इसमें जो क्वेश्चन किए जाएंगे आप उनका खुद से भी आंसर दे सकते हैं। ये आपकी एक क्षमता चेक की जाएगी क्योंकि एक आप hostel warden की पोस्ट पर आप पोस्टिंग लेने जा रहे हैं, ऐसे में आपको नॉलेज होना चाहिए, कितनी आपको नॉलेज है, आप किस तरह से आपका जो माइंड सेट है या माइंड आप किस तरह से आप सोच सकते हैं, कितना आप जो हॉस्टल है उसको अरेंजमेंट या जो भी बच्चों के लिए किस किस तरह से आप सोचते हैं, ये पूरा आपका देखा जाता है। तो इसमें चाहें तो बुक्स अवेलेबल है, ले सकते हैं, और वैसे भी आप इसका आंसर खुद से भी दे सकते हैं। जो क्वेश्चन इसके आएंगे पर्टिकुलर आप उनका आंसर दे सकते हैं। हाँ, कुछ यहाँ पर एक्ट्स वगैरह हैं जो ऊपर आप टॉपिक देख रहे हैं, ये जरूर आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। इनसे रिलेटेड तो आपको बुक्स ही लेनी होगी, उन्हीं से आंसर आपको देने होंगे। सो I hope अब आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा administrative aptitude क्या है, इसमें आपसे किस तरह के क्वेश्चन किए जाएंगे और आप इनके आंसर दे सकते हैं या नहीं, आपको क्या पढ़ना होगा। ओके, एंड आशा करते हो अब ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.